दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे तरबूज की अगेती खेती में होने वाले खर्चे, उत्पादन और शुद्ध मुनाफे के बारे में। यानी कि अगर आप तरबूज की खेती 1 एकड़ में करते हैं तो आपको उसमें कितना खर्चा हो सकता है, कितना आपको उससे उत्पादन मिल सकता है और कितना आपको उससे शुद्ध मुनाफा मिल सकता है। क्योंकि जो नए किसान भाई हैं, जो पहली बार तरबूज की खेती कर रहे हैं, जिनको तरबूज की खेती के बारे में बिल्कुल भी अनुभव नहीं है, उन लोगों के सामने बहुत सारे डाउट्स रहते हैं। पहली बार तरबूज की खेती कर रहे हैं, कितना खर्चा लगेगा, कितना आपका प्लास्टिक मल्च उसमें लग सकता है, कितना बीज का खर्चा लग सकता है। यानी कि दोस्तों तरबूज की अगेती खेती में होने वाले टोटल खर्चे के बारे में यहाँ पर हम बात करेंगे और साथ ही बात करेंगे कि तरबूज की खेती से 1 एकड़ में आपको कितना उत्पादन मिल सकता है और कितना आपको इससे शुद्ध प्रॉफिट मिल सकता है। खर्चा आपका कितना हो जाता है, उस खर्चे को निकालकर आपको कितना प्रॉफिट मिल सकता है। अगर ये आइडिया आपको मिल जाएगा तो आपको तरबूज की खेती करने में बहुत ही आसानी होगी। तो आज का ये वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करना है। चैनल पे नए हैं या सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि समय समय पे आपको खेतीबाड़ी से रिलेटेड वीडियोस मिलते रहें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुरेश और आप देख रहे हैं Khet kisan jhunjhunu. दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं 1 एकड़ में तरबूज की अगर आप अगेती खेती करते हैं तो यहाँ पर आपका टोटल खर्चा जो है वो कितना लग सकता है। यहाँ पर हम टोटल खर्चों के बारे में बात करेंगे, शुरुआती अवस्थाओं से लेकर यानी कि जमीन की तैयारियों से लेकर और Harvesting तक आपका जितना भी खर्चा होता है उन सभी खर्चों के बारे में यहाँ पर हम बात करेंगे और A to Z आपको जानकारी मिलेगी, यानी कितना आपका खर्चा होने वाला है 1 एकड़ में, एकदम एक्यूरेट आपको जानकारी मिलेगी। 1 एकड़ में जितना मैं आपका खर्चा बताऊंगा उतना ही आपका खर्चा होने वाला है, इससे कम या ज़्यादा आपका खर्चा नहीं होगा अगर आप मेरे बताए गए तरीके से तरबूज की खेती करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम सबसे पहले बात कर लेते हैं ज़मीन की तैयारियों के समय होने वाले खर्चे के बारे में। तो यहाँ पर हमने जोड़े हैं ट्रैक्टर का जो खर्चा जोड़ा है हमने ज़मीन की तैयारियां करते समय, तो वो खर्चा हमने भाई जोड़ा है 6,000 रुपये से लेकर और 7,000 रुपये के बीच में आपका टोटल खर्चा हो जाता है, जिसमें आपके 3 से 4 कल्टीवेशन हो जाएंगे और जो बेड प्रिपरेशन का काम आप जो ट्रैक्टर से करवाओगे वो भी आपका इसमें शामिल है। तो 6,000 रुपये से लेकर और 7,000 रुपये के बीच में तो आपका ट्रैक्टर का खर्चा हो जाएगा। और उसके बाद में बात करते हैं बेसल डोज पे होने वाले खर्चे की, यानी कि ज़मीन की तैयारियां करते समय अगर आप तरबूज की खेती करते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ खाद उर्वरक ज़मीन की तैयारियां करते समय भी डालने पड़ते हैं, जैसे आपको DAP डालना है, MOP potash डालना है और आपको साथ में यूरिया भी डालना होता है। तो इन सब का खर्चा यहाँ पर हमने जोड़ा है 3,000 रुपये। 3,000 रुपये के लगभग आपके बेसल डोज लग जाएंगे। 7,000 रुपये का खर्चा आपका ज़मीन की तैयारियों का हो गया। अब बात कर लेते हैं ज़मीन की तैयारियां कंप्लीट होने के बाद में बेड बनाने हैं आपको। बेड बनाने का खर्चा हमने पहले ही जोड़ दिया है। उसके बाद में सबसे पहला काम होता है प्लास्टिक मल्च बिछाने का। दोस्तों यहाँ पर हमने ड्रिप इरिगेशन का जो खर्चा है वो भाई हमने यहाँ पर ऐड नहीं किया है, क्योंकि ड्रिप इरिगेशन से सिर्फ हम एक ही फसल नहीं लेते हैं, बहुत सारी फसलें लेते हैं। भले ही आपने चाहे पहली बार ड्रिप इरिगेशन का खर्चा किया होगा या तरबूज की खेती के लिए पहली बार चाहे आप ड्रिप इरिगेशन लगवा रहे हो, लेकिन ड्रिप इरिगेशन का खर्चा यहाँ पर तरबूज की खेती में हम ऐड नहीं करेंगे, क्योंकि ड्रिप इरिगेशन से आप सालों तक उत्पादन लेते रहेंगे। तो यहाँ पर हमने ड्रिप इरिगेशन का खर्चा ऐड नहीं किया है। लेकिन यहाँ पर प्लास्टिक मल्च का खर्चा जो है वो हम बात कर लेते हैं कि एक एकड़ में प्लास्टिक मल्च का खर्चा आपका कितना हो सकता है। प्लास्टिक मल्च दोस्तों अगर आप एक एकड़ में तरबूज की खेती करते हो तो लगभग आपके जो है 8 रोल लग जाते हैं ड्रिप इरिगेशन के, जिनकी लंबाई लगभग 300 मीटर होती है। 300-300 मीटर के लगभग आपके 8 रोल लग जाएंगे और एक रोल की कीमत लगभग 1800 रुपए से लेकर 2200 रुपए के बीच में आता है। अलग अलग कंपनियों की अलग अलग रेटें हैं। तो यहाँ पर आप जो है 2000 रुपए एक रोल की कीमत मान के चलिए, लगभग आपके 8 रोल लगेंगे तो लगभग 16,000 रुपए आपका प्लास्टिक मल्च का खर्चा हो गया। तो यहाँ पर मैंने आपको 8 रोल बताए हैं। तो 8 रोल अगर आप 6-6 फीट की दूरी पे बेड बनाते हो तब तो आपके 8 रोल लगेंगे। अगर यहाँ पर आपने बेड से बेड की दूरी अगर 5 फीट या 4 फीट रख ली तो आपके जो प्लास्टिक मल्च है वो ज़्यादा लगेगी, ज़्यादा रोल लगेंगे। और 6 फीट से अगर आपने ज़्यादा रख दी तो इससे आपके जो प्लास्टिक मल्च के रोल है वो कम लग सकते हैं। तो मैंने जो एवरेज जो खर्चा होता है प्लास्टिक मल्च का वही मैं आपको बता रहा हूँ। लगभग 8 रोल आपके लग जाएंगे अगर आप 6-6 फीट की दूरी पे एक एकड़ में प्लास्टिक मल्च लगाते हो तो 8 रोल का खर्चा आपका लगभग 16,000 रुपए की आपकी प्लास्टिक मल्च हो जाती है। और अब बात कर लेते हैं बीज पे होने वाले खर्चे के बाद में, क्योंकि भाई आपने प्लास्टिक मल्च बिछा दी, होल उसमें आपने निकाल दिए, तो बारी आती है उसमें सीड सोविंग की। तो सबसे पहले बीज की ही बात कर लेते हैं, बीज पे होने वाला खर्चा एक एकड़ में कितना हो सकता है। तो दोस्तों बीज की कीमतों के बारे में यहाँ पर हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले बात करें बीज की वैरायटियों की, तो जिन टॉप वैरायटियों के बारे में यहाँ पर हम बात करें, जैसे 4-5 वैरायटियाँ मैं लगाता हूँ और सबकी अलग अलग रेटें हैं। जैसे 1300 रुपये से स्टार्ट होता है पैकेट, 50 ग्राम का पैकेट 1300 रुपये MRP होती है। और उसके बाद में अलग अलग कंपनियों के जो रेट हैं वो 1600-1700 रुपये तक होती है। तो मैक्सिमम इसकी कीमत है वो 1600 रुपये एक पैकेट की है और कम से कम आप 1300 रुपये एक पैकेट के मान के चलिए। यहाँ पर हम एक पैकेट की कीमत जो है एवरेज लेकर चले तो 1500 रुपये लेकर चलते हैं, क्योंकि ज़्यादातर किसान भाई जो महंगी क्वालिटी का जो बीज आता है, अच्छी क्वालिटी का आता है, उसी को लगाते हैं। तो आप अगर 4 पैकेट खरीदते हो तो मेरे को पता है 3 पैकेट आप 1600-1600 रुपये के खरीदोगे और एक पैकेट ही जो है वो सस्ती रेट का खरीदोगे। तो यहाँ पर अगर हम 1500 रुपये पर पैकेट का लेकर चलें तो यहाँ पर एक एकड़ में हमारा जो बीज लगेगा वो लगभग 300 ग्राम बीज लग सकता है और 300 ग्राम के लगभग आपके 6 पैकेट हो जाते हैं। 6 पैकेट का खर्चा लगभग आपका 9000 रुपए का यहाँ पर बीज का खर्चा हो जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों आप बीज का खर्चा 9000 ना लेकर लगभग 10,000 रुपए लेकर चलें। किसान भाइयों से ज्यादा बीज लग जाता है और कुछ किसान भाइयों से कम भी लग जाता है। तो ये लमसम जो मैंने बीज बताया है वो 300 ग्राम लगेगा। अगर आप इसकी सीड सोविंग करेंगे तो हो सकता है 250 ग्राम से काम चल जाए। अगर आप बीच में गैप ज़्यादा रख रहे हैं या आपने अगर ज़्यादा मात्रा में बीज लगा दिया है तो आपके बीज की क्वांटिटी है वो 350 ग्राम तक भी जा सकती है। तो एवरेज यहाँ पर आप 10,000 रुपये बीज का खर्चा लेकर चल सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपके तरबूज की सीड सोविंग कंप्लीट होने के बाद में बारी आती है अगले खर्चे की। भाई अगर आप तरबूज की अगेती खेती कर रहे हो, सर्दियों में तरबूज लगा रहे हो और बीज की बुआई अगर आपने कर दी है तो यहाँ पर आपको बीज की बुआई करते ही आपको बीज को जो है कवर भी करना पड़ेगा, ढकना पड़ेगा सर्दियों में, तभी आपका बीज जो है ठीक से अंकुरण होगा, तभी जो है आप सर्दियों में तरबूज की अगेती खेती कर सकते हो। बिना लोटनल या बिना Crop कवर के तो आप तरबूज की अगेती खेती कर ही नहीं सकते। तो यहाँ पर हम तरबूज की अगेती खेती में लोटनल का खर्चा भी ऐड करने वाले हैं। तो लोटनल का एक एकड़ में यहाँ पर अगर हम खर्चा जोड़ें तो लगभग 25,000 रुपये का आपका एक एकड़ में लोटनल का खर्चा हो जाता है, जिसमें फैब्रिक का आपका कपड़ा आ जाएगा और साथ में जो फाइबर के सरिये आते हैं यानी फाइबर स्टिक आती है वो भी आपका 25,000 रुपये में टोटल मैंने ऐड कर दिया है। 25,000 रुपये का टोटल आपका लोटनल का खर्चा होने वाला है अगर आप तरबूज या अन्य बेल वर्गीय किसी भी तरह की सब्जियों की खेती करते हैं जिनमें 6-6 फीट की दूरी पर बेड बनते हैं, उनमें लगभग 25,000 रुपये का आपका लोटनल का खर्चा हो जाता है। दोस्तों लोटनल से Crop को कवर करने के बाद में बारी आती है उसमें होने वाले अगले खर्चे की। भाई आपने तरबूज की खेती में शुरुआती अवस्थाओं में जितने आपके खर्चे होने हैं वो कंप्लीट हो लिए हैं और अब आपके जो प्लांट हैं उनमें सिर्फ आपको सिंचाई करनी है और उसके बाद में आपको Fertigation करने हैं या फिर आपको Spray करने हैं। तो बात कर लेते हैं सबसे पहले होने वाले खर्चे यानी Fertigation के बारे में। कितने Fertigation होने वाले हैं, कौन कौन सी खाद लगने वाली हैं और कितना आपका यहाँ पर खर्चा होने वाला है। तो दोस्तों लगभग आपका यहाँ पर जो है 6 Fertigation यहाँ पर हम मान के चलते हैं। लगभग तरबूज की खेती में शुरुआती अवस्थाओं से लेकर और Harvesting तक जो है 6 Fertigation टोटल NPK खादों के होने हैं, बाकी खर्चे अलग से हैं। तो टोटल NPK खादों के जो खर्चे हैं यहाँ पर, तो 6 Fertigation यहाँ पर अगर आप NPK खादों के करेंगे तो लगभग आपकी 18 केजी जो है NPK खाद जो है वो लग जाती है। 18 केजी NPK खादों की कीमत की यहाँ पर अगर हम बात करें तो अलग अलग खादों की अलग अलग कीमत है। NPK 19-19 की अलग कीमत है, 12-61-0 की अलग कीमत है, 0-52-34 की अलग कीमत है और 0-0-50 की यहाँ पर अलग कीमत है। तो लगभग आप यहाँ पर मान के चलिए कि आपके 4000 रुपये जो है NPK खादों पे होने वाले खर्चे हो सकते हैं। लगभग 4000 रुपये के आपके जो है तरबूज की खेती में NPK खाद के होने वाले Fertigation के आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। NPK खादों का Fertigation कंप्लीट होने के बाद में दोस्तों आपको 2-3 Fertigation और भी करने पड़ते हैं, जैसे अन्य किसी भी तरह की खाद उर्वरक कैल्शियम नाइट्रेट, बोरोन, इस तरह के जो खर्चे हैं। तो दोस्तों लगभग आपके अन्य Fertigation पे होने वाले खर्चे यहाँ पर अगर हम ऐड करें तो लगभग 3000 रुपए के खर्चे जो हैं आपके अन्य Fertigation पे हो सकते हैं। कहने का मतलब है कि टोटल Fertigation का जो खर्चा होगा आपका वो लगभग 7000 रुपये का खर्चा हो जाएगा, यानी 4000 रुपये का आपका NPK खादों का Fertigation और उसके बाद में 3000 रुपये हमने अन्य Fertigation के ऐड कर दिए, तो लगभग 7000 रुपये के आपके Fertigation हो जाते हैं। और अब बात कर लेते हैं आखिरी खर्चा यानी कि स्प्रे के बारे में। यानी कि दोस्तों जैसे ही आप लोटनल तरबूज का हटाते हो उसी समय आपको पहला स्प्रे यहाँ पर करना पड़ता है, क्योंकि जिस समय टेम्परेचर बढ़ते हैं और उसी समय आपको लोटनल हटाना पड़ता है। और उस समय आपको भी पता होगा सबसे ज़्यादा जो अटैक होता है माहू, यानी कि जो ब्लैक और हरे कलर का जो माहू होता है उसका अटैक सबसे पहले आपको देखने को मिलता है। कहने का मतलब है कि जैसे ही आप लोटनल हटाते हो तो उसी दिन से आपको जो है स्प्रे भी करने पड़ते हैं और उसके बाद में फ्रूट फ्लाई के भी आपको काफ़ी सारे स्प्रे निकालने पड़ेंगे। तो लगभग आपके यहाँ पर 5000 रुपये मैंने यहाँ पर स्प्रे के ऐड किए हैं, तो 5000 रुपये का आपका जो टोटल खर्चा है वो स्प्रे पे होने वाला है एक एकड़ में। यहाँ पर अगर हम बात करें शुरुआती अवस्थाओं से लेकर Harvesting तक जितने भी आप स्प्रे करेंगे वो आपके लगभग 5000 रुपये की स्प्रे होंगी, इससे ज़्यादा नहीं होंगी। दोस्तों खर्चे हमारे जो होने हैं तरबूज की खेती में वो टोटल मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं, जिनमें ड्रिप इरिगेशन का खर्चा यहाँ पर हमने ऐड नहीं किया है और उसके बाद में जितने भी खर्चे होते हैं तरबूज की खेती में, अगेती खेती में, वो टोटल हमने यहाँ पर ऐड कर दिए हैं। तो टोटल हमारा जो खर्चा होता है, टोटल काउंट करें अगर इन सब खर्चों को एक जगह करें तो लगभग 72,000 रुपए का आपका टोटल खर्चा तरबूज की खेती में एक एकड़ में हो जाता है अगर आप अगेती खेती इसकी करते हो। 72,000 रुपए का आपका टोटल खर्चा हो गया। राउंड फिगर में आप 70,000 मान के चलिए, यानी कि तरबूज की अगर आप अगेती खेती करते हैं तो लगभग एक एकड़ में 70,000 रुपए का आपका इसमें खर्चा हो जाता है। और अब बात कर लेते हैं तरबूज की खेती में होने वाले उत्पादन के बारे में। दोस्तों अगर आप तरबूज की अगेती खेती करते हैं और समय समय पर यहाँ पर आप मेरे बताए गए तरीके से समय समय पर Fertigation वगैरह, समय समय पर स्प्रे वगैरह और तरीके से अगर आप तरबूज की खेती करते हैं, बताई गई वैरायटियों का सिलेक्शन करते हैं। भाई बहुत सारे kisan भाइयों के कमेंट्स आ रहे हैं कि तरबूज की वैरायटियों के बारे में बताइए, तो अभी वैरायटियों के लिए समय पड़ा है, 10-15 दिन आप रुकें, 5-6 दिन में हम वैरायटियों के बारे में वीडियो डाल देंगे, उसके बाद में आप वैरायटियां खरीद लेना। फाइनली दोस्तों अगर आप मेरे बताए गए तरीके से तरबूज की खेती करेंगे तो आपको जो एक एकड़ में आपका जो उत्पादन निकल के आएगा वो कम से कम आपको 200 क्विंटल तक तरबूज का एक एकड़ में उत्पादन मिल जाता है। ये उत्पादन आप कम से कम मान के चलिए, इससे ज़्यादा भी मिल सकता है अगर आप बताए गए तरीके से और सही ढंग से करते हैं। और अगर फ्रूटिंग के समय हमारा तरबूज जो है उसको अनुकूल समय मिल जाता है या अनुकूल मौसम उसके अनुकूल हो जाता है उस समय फ्रूटिंग के समय, तो आपको 200 क्विंटल से ज़्यादा उत्पादन भी मिल जाता है।
बात करें अगर मंडी भावों की तो वो शुरुआती दिनों में आपको जो है 15 रुपए केजी के भी मिलेंगे, 16-17 रुपए केजी के भी मिलेंगे, 10, 8, 5 इस तरह के मंडी भाव आपको अलग अलग देखने को मिलेंगे। हो सकता है कुछ मंडियों में अगेती तरबूज भी जो है, काफ़ी किसान भाई कमेंट करके बताते हैं कि हमारे एरिया में तो अगेती तरबूज के भी 10 रुपए केजी के भाव मिलते हैं। तो भाई हो सकता है कुछ मंडियों में ऐसा, लेकिन हमारे जो आर बार जितनी भी मंडियां हैं उनमें जो है शुरुआती दिनों में जो तरबूज के मंडी भाव होते हैं वो 16-17 रुपये तक मिल जाते हैं। हालांकि उसके बाद में धीरे धीरे कम आ जाते हैं, लेकिन एवरेज जो भाव अगर इसके हम लेकर चलें तो आप 10 रुपए केजी के इसके मैक्सिमम भाव लेकर चलें। अगर दोस्तों यहाँ पर देखिए हमने तरबूज की खेती में जो खर्चा ऐड किया है वो किया है अगेती खेती का, यानी टोटल अगेती खेती के खर्चे ऐड किए हैं हमने यहाँ पर। और जो मंडी भाव ले रहे हैं वो बीज की खेती का ले रहे हैं, यानी अगेती का भी नहीं ले रहे हैं और पछेती खेती का भी नहीं ले रहे हैं, यानी एकदम जो एवरेज भाव होता है तरबूज का वही हम लेकर चल रहे हैं, यानी कि 10 रुपए केजी का हम यहाँ पर मंडी भाव अगर लेकर चलें तो एक एकड़ में अगर 200 क्विंटल आपको उत्पादन मिलता है तो लगभग 2 लाख रुपए का आपका तरबूज एक एकड़ में हो जाता है, जिसमें 70,000 रुपए का आपका खर्चा हो जाता है। देखिए दोस्तों 70,000 रुपए का खर्चा काटकर लगभग 1.25 लाख रुपए का आपको प्रॉफिट मिलता है तरबूज की अगेती खेती अगर आप लोटनल विधि से करते हैं तो। लेकिन मैंने यहाँ पर जो आपको प्रॉफिट बताया है वो आप ये मानिए कि कम से कम बताया है। मैं बाकी आपको वीडियो में बताता रहता हूँ कि 2.5-3 लाख रुपए आप जो है एक एकड़ में आराम से निकाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने आपको जो भी खर्चा बताया है वो मैक्सिमम बताया है और उसके बाद उत्पादन और जो मंडी भाव बताए हैं वो एकदम एवरेज बताए हैं। ये मानो मंडी भाव तो आपको मैंने बहुत ही कम बताए हैं। दोस्तों इस वीडियो में मैंने प्रॉफिट की संभावना आपको थोड़ी सी कम दिखाई है, मंडी भाव कम से कम लेकर और उत्पादन भी थोड़ा कम लेकर और खर्चे ज़्यादा से ज़्यादा लेकर, ये आपको थोड़ा सा मैंने मुनाफा जो है वो थोड़ा सा कम दिखाने की कोशिश की है। और इसका सीधा सा एक ही कारण है कि जो नए किसान भाई होते हैं उनको ज़्यादा अनुभव नहीं होता है, इसलिए हमने खर्चे जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा बताए हैं और उत्पादन और मुनाफा जो है वो एवरेज बताया है, ताकि जो भी नए किसान भाई हैं तरबूज की खेती पहली बार कर रहे हैं, जिनको बिल्कुल भी अनुभव नहीं है, वो अपनी खेती सोच समझ के करें और किसी भी तरह का घाटा उनको देखने को ना मिले। तो आज के वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।